दोस्तों आपको जानकारी है, भारत रूस से भर भर के माल खरीदता है, लेकिन बदले में जब हम कहते हैं रूस से कि आप क्या खरीदेंगे हमसे, तो रूस कंप्लेन करता है। उनका कहना होता है कि भारत का सामान क्वालिटी वाला नहीं है, हम भारत से क्या खरीदें हमें यही नहीं पता। इसी कारण से भारत में जो रूसी अकाउंट है उसमें रुपया इकट्ठा हो गया है और रूस को पता ही नहीं है कि इस रुपये के साथ करें क्या। तो भैया भारत में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं Yogi Ji, उन्होंने कहा है कि आपको पता नहीं है भारत में जो आम है वो फलों का राजा कोई भारत में नहीं पूरी दुनिया में है। भारतीय आम का राज पूरी दुनिया में चलेगा, आप मौका तो दीजिए। और ये मौका अगर आप देंगे तो भारत और रूस दोनों को लाभ होगा। देखिए दोस्तों, अभी रूस में जो आम बिकता है वो 900 रुपए प्रति किलो के भाव पर बिकता है, लेकिन यदि भारत अपना आम रूसी मार्केट में बेचे तो वहां पर हमारा मार्केट विथ प्रॉफिट पहुंचता है 190 प्रति किलो के दाम पर। मतलब हमें भैया जी कम से कम 600-700 रुपए प्रति किलो प्रॉफिट हो सकता है। उनके यहाँ तो दाम पक्का है, हमें जो है सस्ता पड़ता है वहां माल पहुंचाना। यदि हम रूसी दाम पर बेचें तो भैया जी बहुत बहुत दुगना तिगना प्रॉफिट हो सकता है। और स्वाभाविक है, चूंकि भारत बड़े पैमाने पर आम बेचेगा तो हो सकता है रूस में भी जो आम के दाम हैं वो नीचे आ जाएं। रूस के लोगों को अच्छे आम सस्ते दाम पर खाने का मौका मिल सकता है। और दोस्तों ये जो लॉजिक है वो ना केवल रूस में लागू हो रहा है बल्कि पूरे European market में इम्प्लीमेंट किया जा रहा है। क्योंकि ये काम बाबा जी के हाथ में है इसलिए ये पक्के से हो जाएगा, वो दिन दूर नहीं है। भारत और रूस के बीच में जो आपसी व्यापार है उसको संतुलन में लाने में आम हमारे लिए मददगार साबित होगा, ऐसी हमारी उम्मीद है और हम सफल होंगे, इसमें कोई संशय थोड़ी ही है भैया। और हाँ दोस्तों, Share Market में सफलता के लिए आप ज्वाइन कर लीजिए हमारे तीनों Atmanirbhar investor futures and option course. Joining link आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी।